आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इसके पहले आप उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान का पार्ट फर्स्ट पढ़ चुके हैं। अब हम सेकंड का अध्ययन करेंगे। पार्ट सेकंड में भी इम्पॉर्टेंट ही प्रश्न है, तो वे बच्चे जो इस चैनल पर नए हों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नहीं तो डिसलाइक कीजिएगा। आइए हम बिना रुके शुरू करते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता का निम्नलिखित में से क्या प्रतिशत है? यानी 2011 में जो जनगणना हुई थी उसके आधार पर उत्तर प्रदेश में कितने लोग पढ़े लिखे हैं? चौदह दशमलव छः परसेंट, सड़सठ दशमलव सात परसेंट, तेईस दशमलव छः परसेंट या अड़तीस दशमलव सात छः परसेंट। सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, सड़सठ दशमलव छः सात परसेंट। यानी कि उत्तर प्रदेश में सौ में से केवल लगभग अड़सठ लोग ही पढ़े लिखे हैं। उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल हैं? उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल हैं? अठारह, बीस, पंद्रह या ग्यारह। सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश में कुल अठारह मंडल हैं और पचहत्तर जिले हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले कितने नगर हैं? नौ, सात, पाँच या चार। सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, सात। सात नगर उत्तर प्रदेश के ऐसे हैं जहां की जनसंख्या 10 लाख से अधिक है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या का लगभग कितना भाग उत्तर प्रदेश में रहता है? सोलह दशमलव उनचास, दस दशमलव एक आठ, आठ दशमलव एक चार या तेईस दशमलव एक आठ परसेंट। सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, सोलह दशमलव चार नौ परसेंट। पूरे भारत की जो हंड्रेड परसेंट जनसंख्या है उसमें से सोलह दशमलव चार नौ परसेंट अकेले आपके उत्तर प्रदेश में ही निवास करते हैं। यहाँ की जो जनसंख्या वह लगभग चौबीस करोड़ हो गई है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितने गांव थे? एक लाख दो हजार पाँच सौ नब्बे, एक लाख अट्ठारह हजार पाँच सौ अस्सी, एक लाख आठ हजार दो सौ चौवन या एक लाख छः हजार सात सौ चार।
सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, एक लाख छः हजार सात सौ चार गांव जन 2011 की जनगणना के अनुसार हैं। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री होने का गौरव किसे प्राप्त है तथा वह किस प्रदेश की मुख्यमंत्री थीं? सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश, इंदिरा गांधी उत्तर प्रदेश, नंदिनी सतपथी कर्नाटक, सुचेता कृपलानी महाराष्ट्र। इसमें से सही जो आपका ऑप्शन है वह ऑप्शन नंबर ए है, सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री थी और यह पूरे भारत का पहला राज्य था जो पहली महिला मुख्यमंत्री नियुक्त हुई थी। संयुक्त राज्य संघ महासभा की अध्यक्ष श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित किस प्रदेश की निवासी थीं? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर या उत्तर प्रदेश? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश। संयुक्त राष्ट्र संघ जो विश्व का सबसे बड़ा संगठन है, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद हुआ था, यहाँ की भी अध्यक्ष रह चुकी हैं उत्तर प्रदेश की रहने वाली श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक किस धर्म के लोग निवास करते हैं? हिंदू, मुस्लिम, जैन या बौद्ध? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, हिंदू, लगभग इक्यासी परसेंट। उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा, इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद या अलीगढ़ विश्वविद्यालय अलीगढ़। तो सही इसमें आपका उत्तर जो होगा ऑप्शन नंबर सी, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जो इलाहाबाद में है। उत्तर प्रदेश में कृषि विद्यालय निम्नलिखित में से कहाँ पर है? फैजाबाद, अलीगढ़, आगरा या गोरखपुर? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, फैजाबाद में। भारत में सबसे अधिक विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित हैं? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या गुजरात? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश में। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कितने सरकारी मेडिकल कॉलेज हैं? पचास, पच्चीस, आठ या पैंतीस? सही आपका उत्तर होगा उत्तर प्रदेश में कुल 25 मेडिकल कॉलेज हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का साक्षरता की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? बत्तीसवां, पच्चीसवां, बारहवां या उनतीसवां?
सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी उनतीसवां स्थान। भारत में कुल 28 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसमें से भारत का जो स्थान है 35 में से कुल, वह उत्तर प्रदेश का स्थान पढ़े लिखों में उनतीसवां स्थान है। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? मुरादाबाद में, गोरखपुर में, सहारनपुर में या अलीगढ़ में? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी सहारनपुर में। निम्नलिखित में से कौन सा शोध संस्थान आगरा में स्थित है? Central drug research institute, central building research institute, aerial delivery research and defence institute, defence research laboratory. सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी सोलहवें का aerial delivery research and defence. Uttar Pradesh में air force paratroopers training school कहाँ पर स्थित है? आगरा, कानपुर, लखनऊ या इलाहाबाद? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए आगरा। उत्तर प्रदेश में इंडियन टेलीफोन इंस्टीट्यूट किन किन नगरों में है? रायबरेली, नैनी, गोरखपुर, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी या आगरा, अलीगढ़ में? सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए रायबरेली और नैनी में। चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय किस नगर में स्थित है? अलीगढ़, कानपुर, पंतनगर या आगरा में? ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा कानपुर। उत्तर प्रदेश के किस नगर में पॉलिएस्टर रेशे के कारखाने की स्थापना हुई है? लखनऊ में, सुल्तानपुर में, बाराबंकी में या वाराणसी में? सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी बाराबंकी में। भारतीय चमड़ा रंगाई तथा जूता संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर या बरेली में? सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी कानपुर। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन से नगर में परमाणु बिजली घर का निर्माण किया गया है? नरौरा में, कानपुर में, रायबरेली में या मिर्जापुर में? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए नरौरा में। आगरा के किले का निर्माण किसने करवाया था? आगरा के किले, लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने, शाहजहां ने, हुमायूं ने या बाबर ने? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, अकबर ने। भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? जय हो, सत्यमेव जयते, जय भारत या जय हिंदुस्तान। सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, सत्यमेव जयते। मुगल सम्राटों में अनपढ़ कौन था? शाहजहां, हुमायूं, बाबर और अकबर। सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, अकबर। तो इसमें इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप सभी लोग जरूर इसका अध्ययन कर लें। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।